Hello viewers, welcome back to Kusum's kitchen. आज मैंने बिल्कुल क्रिस्पी और instant jalebi घर पे बनाई है जो सिर्फ बनकर पंद्रह मिनट में रेडी हो गई है। और ये है बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर तक इसमें रस गया है। आवाज़ आप यहाँ पे खुद सुन सकते हैं। तो आपने यहाँ पर देखा एकदम कुरकुरी है और अंदर तक इसमें बिल्कुल अच्छे से रस भर गया है। तो चलिए मैं आपके साथ में यहाँ पर रेसिपी को शेयर कर रही हूँ, आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके लिए हम शुरू करते हैं सबसे पहले चाशनी बनाने से। तो यहाँ पर मैंने 750 ग्राम शुगर ले लिया है और इसके अंदर 400 मिलीलीटर वाटर ऐड कर दिया है। इन दोनों को हमें अच्छे से उबाल लेना है। और जो जलेबी की चाशनी होती है वो हमें सिर्फ चिपचिपी चाशनी चाहिए होती है, इसमें कोई एक तार या दो तार वाली चाशनी हमें नहीं चाहिए। जैसे ही यहाँ चाशनी में बॉईल आता है, हमें फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करना है सेफ्रन यानी कि केसर। यहाँ दो चुटकी मैंने केसर डाला है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये पीला फूड कलर है, येलो फूड कलर, ये भी मैंने चुटकी भर डाला है। अगर आप खाते हैं तो ये भी आप डाल सकते हैं। और इसे हम दो तीन मिनट अच्छे से उबाल लेंगे और हाथों में इस तरह से लेकर के देख लेंगे कि ये चिपचिपा है या नहीं। अगर ये चिपचिपा है तो परफेक्ट हमारी चाशनी बनकर रेडी हो गई है। हम गैस बंद कर देंगे। और अब हम बनाएंगे जलेबी के लिए बैटर। तो इसके लिए एक कप मैदा लिया है और इसमें आधा कप में दही डाल रही हूँ, यानी कि फ्रेश योगर्ट है। कल ही रात को मैंने दही जमाया था, वही मैं यूज़ कर रही हूँ। हमें ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है। और एक चुटकी हमने इसमें पीला फूड कलर ऐड कर दिया है। अगर आप खाते हैं तो डालें, अदरवाइज़ आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर हम खाने वाला सोडा डालेंगे दो चुटकी, पर मैं इसे बाद में डालूंगी, पहले हम बैटर बनाएंगे। तो इसके लिए हमें थोड़ा थोड़ा सा इसके अंदर पानी ऐड कर लेना है और इस तरह से इसका एक बैटर बनाना है जो स्मूथ बैटर तैयार होगा। यहाँ हम बैटर के अंदर पानी बारी बारी से डालेंगे और फिर इसे मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो बैटर बने वो ज़्यादा वाटरी ना हो। तो इस तरह से हमारा धीरे धीरे चलाते हुए एक स्मूथ बैटर बन जाएगा। और यहाँ आपके लिए एक टिप है कि ये जो बैटर बनता है इसे हम दो तीन मिनट अच्छे से अगर फेंट लेते हैं तो हमारी जो जलेबियाँ हैं वो एकदम क्रिस्पी और जूसी बनेगी। यहाँ जो ये कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारे बैटर की। अब हम इसके साथ में लास्ट जो चीज़ हमारी दो चुटकी सोडा ऐड कर रहे हैं, इससे हमारी जो जलेबियाँ हैं वो एकदम क्रिस्पी बनेंगी। यहाँ आप ये ध्यान रखें कि आप जो सोडा ऐड कर रहे हैं वो आपको बिल्कुल लास्ट में ऐड करना है।
तो अब हमारा बैटर बन कर के रेडी हो चुका है। हम इसे एक मिनट के लिए छोड़ते हैं और यहाँ देखिए हमें ये मेरे पास टोमेटो सॉस की बोतल है। अगर आपके पास इस तरह की बोतल है तो इससे भी आप जलेबी बना सकते हैं। अगर ये वाली बोतल है जो इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाती है, इससे भी आप बना सकते हैं। पर मैं यहाँ आज बना रही हूँ दूध के पैकेट से। तो यहाँ दूध का पैकेट है मेरे पास, जिसे मैंने वॉश करके एक तरफ इसके कोने पर छोटा सा छेद या होल कर लिया है। अब हम इसे एक ग्लास के अंदर रख लेंगे और इसके अंदर बैटर फिल कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर पाँच छः चम्मच बैटर इसके अंदर डाल दूँगी और इसे हमें इस तरह से अच्छे से फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा ट्विस्ट कर लेंगे ताकि ऊपर से बैटर बाहर ना निकले और नीचे ऊपर से जब हम दबाएं तो नीचे की तरफ से अच्छे से हमारी जलेबी बाहर निकल जाए। तो यहाँ हमने घी को गर्म कर लिया है और ये मीडियम फ्लेम पर रखा हुआ है, मीडियम गर्म है। तो इस तरह से हमें जलेबियाँ घी के अंदर निकालनी है। तो आपको शुरू करना है सेंटर से घुमाते हुए बाहर लेके आएँ कुछ इस तरह और फिर लॉक कर दें, फिर घुमा के बाहर लेके आएँ और लॉक कर दें। इस तरह से अगर आप जलेबी बनाएंगे तो आपकी जलेबियाँ फैलेगी नहीं, यानी कि ओपन नहीं होगी। तो इस तरह से हम इन्हें दोनों तरफ से पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। बस इतना और आप ध्यान रखें कि यहाँ पे आपका जो ऑयल है वो मीडियम फ्लेम पर रखा होना चाहिए। आप इस ठंडे तेल में फ्राई कर लेंगे तो आपकी जो जलेबियाँ हैं वो फ्लैट हो जाएगी। ठंडे तेल से मेरा मतलब यहाँ पर वार्म ऑयल से है। और अगर आपने ज़्यादा फ्लेम रखा और तेज़ गर्म हो गया आपका ऑयल या घी तो आपकी जलेबियाँ जल सकती हैं। तो आप इसे एक बार एक जलेबी को फ्राई करके देख लें, अगर आप प्रॉपर तरीके से निकल रही हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लें। तो बस यहाँ पैन में थोड़ी सी और जगह थी तो मैंने इसके अंदर और जलेबी ऐड कर दी है। आप इन्हें दोनों तरफ से इस तरह से पलट करके फ्राई कर सकते हैं। धीरे धीरे आपको दिखने लगा लगेगा कि जो बॉइल्स आ रहे हैं इसमें, जो बबल्स आ रहे हैं वो आना कम हो जाएंगे। तो आपकी जो जलेबी है वो एकदम क्रिस्पी हो जाएगी और ये परफेक्ट जलेबी बन करके रेडी हो चुकी है। तो अब मैं इन्हें निकाल करके गर्मा गर्म यहाँ पर शुगर सायरप जो हमने बनाया था यानी कि चाशनी, उसके अंदर डाल देंगे। यहाँ चाशनी हमारी जो है वो गुनगुनी है, यानी कि हल्की गर्म है और जलेबियाँ हमारी अच्छी गर्म हैं। जलेबियों को हमें घी में से बाहर निकाल करके और चाशनी के अंदर डाल देना है और चाशनी के अंदर हम इन्हें तीन चार मिनट के लिए डिप करके रखेंगे।
ये देखें कितनी क्रिस्पी और एकदम करारी जलेबियाँ हमारी बन करके रेडी हुई है, बन करके रेडी हो गई हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो नीचे जाकर के लाइक कर दें, शेयर कर दें। आप चाहते हैं मैं कोई भी नया वीडियो शेयर करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो उसके लिए घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। तीन चार मिनट हमने चाशनी के अंदर डुबो कर रखा और हमारी जो जलेबी है वो काफ़ी अच्छे से एकदम रस भर गया है अंदर तक और एकदम करारी है। मैं यहाँ पर आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। ये देखें कितनी अच्छी और एकदम रसीली जलेबी हमारी बन करके रेडी हुई है। इसी तरह से हम बाकी की जलेबी भी बनाएंगे। मैं आपको फिर से यहाँ पे दिखा देती हूँ किस तरह से बनानी है जलेबी। हम सेंटर से स्टार्ट करेंगे और बाहर तक लेकर आएंगे और लॉक कर देंगे। फ्रेंड्स, इस जलेबी को बनाने में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है। सिर्फ पंद्रह मिनट में मैंने यहाँ पर इसका बैटर बनाया, चाशनी बनाई और फ्राई करके हमारी जलेबियाँ बिल्कुल बन करके रेडी हो गई है। हमें इसे चौबीस घंटे, बारह घंटे पूरे दिन गला करके रखने की ज़रूरत नहीं है। फटाफट से इस तरह से आप बहुत आसानी तरी आसान तरीके से घर पर जलेबियाँ बना सकते हैं और ये आप कह नहीं सकते कि ये मार्केट की जलेबी से किसी भी तरह से कम है, एकदम करारी बनी है और देख कर के ही यहाँ पर आपको लग रहा होगा कितनी क्रिस्पी जलेबियाँ बनी हैं। और यहाँ पर मैं आपको फिर दिखा देती हूँ कि ये देखें कितनी परफेक्ट जलेबियाँ हमारी बनी हैं हलवाई जैसी। बस इन्हें चार पाँच मिनट हम इस शुगर सिरप में डुबा करके रखेंगे, उसके बाद इन्हें बाहर निकाल लेंगे। अगर आपको फूड कलर नहीं पसंद है तो आप फूड कलर को स्किप कर सकते हैं और उसकी जगह में सेफ्रॉन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सेफ्रॉन भी आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मल भी जलेबी बना सकते हैं, जो टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहुत ही अच्छी और करारी जलेबियाँ आपकी इस तरह से बन करके रेडी हो जाएंगी। तो बारी बारी से यहाँ पर जितनी भी जलेबियाँ हैं, एक कप मैदा में मैंने काफ़ी सारी जलेबियाँ बना ली है और इन्हें बना बनाने में यानी कि फ्राई करने में एक एक बैच को दो मिनट लगता है, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। थोड़ी ही देर में आप बहुत सारी जलेबियाँ घर पर और बहुत आसानी से बना सकते हैं। बस इन छोटे छोटे ट्रिक्स का ध्यान रखें जो मैंने आपको यहाँ पर बताई हैं। तो इस तरह से आप जलेबी बनाएं घर पर, एंजॉय करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching my video. Enjoy.